हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Upchar Nuskhe में। हम चैनल Upchar Nuskhe में रोज एक लेटेस्ट वीडियो अपडेट करते हैं। यदि आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो सबसे पहले आप हमारे चैनल Upchar Nuskhe को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आप डेली एक नई वीडियो देख सकेंगे। ब्लीच करने से पहले जरूर जानेंगे सात बातें। ब्लीच करने का सही तरीका। अपने चेहरे को बेदाग और गोरा बनाए रखने के लिए हम में से ही कई लोग अपनी स्किन में ब्लीच का प्रयोग करते हैं। ध्यान रखें कि आप जिस ब्लीच का प्रयोग अपनी स्किन को सुंदर बनाने के लिए करते हैं, उसमें काफ़ी मात्रा में कैमिकल्स मौजूद होते हैं। इसलिए ब्लीच करते समय आपको कुछ महत्वपूर्ण बातों का ज़रूर ध्यान रखना चाहिए। आज हम आपको कुछ ऐसी बातें बताएंगे जिन्हें आपको ब्लीच करते समय ध्यान में रखनी चाहिए। यदि आप अपनी स्किन को बेदाग बनाने के लिए बार बार ब्लीच करती हैं तो इससे बचें, क्योंकि बार-बार ब्लीचिंग आपकी स्किन को नुकसान पहुंचा सकती है। ब्लीच का प्रयोग महीने में कम से कम एक बार करें। ब्लीचिंग क्रीम को ठंडे और सूखे स्थान पर रखें। इसके अलावा ब्लीच लगाने से पहले अपने चेहरे को हल्के साबुन और पानी से धो लें। ध्यान रखें कि गर्म पानी से नहाने के बाद भूल कर भी कभी ब्लीच का इस्तेमाल ना करें, क्योंकि उस समय हमारी स्किन काफी संवेदनशील होती है। अतः नहाने के तुरंत बाद ब्लीच का प्रयोग करना आपकी स्किन के लिए नुकसानदायक हो सकता है। ब्लीचिंग के बाद अपनी स्किन को सांस लेने के लिए छह से आठ घंटों के लिए वैसे ही छोड़ दें। साथ ही इस समय अपनी स्किन में कुछ भी ना लगाएं। आप चाहे तो रात के समय ब्लीचिंग कर सकती हैं। रात का समय ब्लीचिंग करने का सबसे बेहतर समय माना जाता है, क्योंकि इस समय आपकी स्किन सूरज की किरणों से बची रहेगी। ब्लीचिंग क्रीम को चेहरे पर 15 मिनट से अधिक समय तक न लगाए रखें। ब्लीच को आंखों के पास या फिर आईब्रो पर न लगाएं। इसके अलावा आईब्रो बनाने के कुछ दिनों तक ब्लीचिंग न करवाएं। यदि आपको ब्लीचिंग के बाद चेहरे पर लाल रंग के चकत्ते दिखाई दें या फिर जलन सी महसूस हो, तो ऐसे में आप चेहरे पर नारियल तेल लगाएं या फिर चेहरे को ठंडे पानी से धोएं और बर्फ का प्रयोग करें। फ्रेंड्स, अगर आपको यह सभी बातें पसंद आई हो तो आप हमारे चैनल Upchar Nuskhe को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें।